Hello guys, Ansari here, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे Entroquinol Tablet के बारे में। इस टैबलेट के क्या कंटेंट होते हैं वो देखेंगे, इसकी यूज़ क्या होती है वो देखेंगे, इसकी साइड इफेक्ट देखेंगे, इसकी dose देखेंगे और लास्ट में बात करेंगे हम इसकी एमआरपी की। तो Entroquinol जो टैबलेट होती है वो बेसिकली डायरिया वगैरह की यूज़ करते हैं। हमारे लूज मोशन हो गया हो, दस्त हो गया हो या dysentery हो गई हो, मतलब पेचिस हो गई हो हिंदी में जिसको बोलते हैं। यहाँ पे देखिए for diarrhoea dysentery each tablet content उसके लिए होते हैं। और कंटेंट की बात करें तो यहाँ पे कंटेंट लिखे हुए होते हैं। और इसकी यूज़ डिटेल में बात करें तो डायरिया दस्त हो गए, dysentery पेचिस हो गई, पेट में ऐठन होती हो, पेट खराब हो गया हो, इस कंडीशन में इस टैबलेट का यूज़ किया जाता है। इस टैबलेट का यूज़ डायरिया वगैरह दस्त वगैरह में ज़्यादा किया जाता है। तो इसके कॉमन सी यूज़ हो गई, इसको हर कोई जानता है। ये एक फेमस टैबलेट है अपने ज़माने की, बहुत टाइम से चली आई है ये टैबलेट और इसका रिजल्ट भी बहुत अच्छा होता है। और इसकी dose क्या होती है, यहाँ पे इन्होंने साइड इफ़ेक्ट भी लिखे हैं, नो साइड इफ़ेक्ट, बट इसके side effect होते हैं। मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा इसके साइड इफ़ेक्ट। और अगर डोजेस की बात करें तो टैबलेट के स्ट्रिप के हिसाब से dose की बात करते हैं तो चिल्ड्रन वन टैबलेट, बच्चा एक टैबलेट लेगा, adult two tablet two times a day और as directed by the physician, अपने डॉक्टर की सलाह से दो टैबलेट दिन में ले सकता है। अडल्ट मतलब 18 साल के लगभग, 18 साल से ऊपर या 18 साल के लगभग। ये इसकी dose हो गई। और मेरे हिसाब से अगर आप चाहें तो छः से छः साल से 15 साल तक के बच्चों को दिन में एक टैबलेट ले सकते हैं। उसके अलावा अडल्ट जो 18 साल के ऊपर के लोग हैं वो दिन में दो टैबलेट ले सकते हैं। सेम ही होती है, इसके हिसाब से मैं भी बता रहा हूँ आपको। ये हो कि इसकी dose हो गई। दस्त वगैरह में इसको ज़्यादा यूज़ करते हैं तो दस्त वगैरह के लिए बहुत ही अच्छा रिजल्ट होता है इस टैबलेट का। और इसकी कुछ वार्निंग भी है, सावधानियाँ इसको बोलते हैं। प्रेगनेंसी में ये Entroquinol Tablet safe नहीं होती, इस बात का ध्यान रखें। प्रेगनेंसी में लेडीज़ को ये टैबलेट नहीं लेनी है। उसके बाद में लास्ट में बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट की। तो side effect इसको खाने के बाद में आपको हेडेक वगैरह हो सकता है और ड्राई आइस मतलब आंखों में सूखापन और नौजिया वगैरह और वॉमिटिंग वगैरह भी हो सकती है। ये इसके मुझे कुछ साइड इफ़ेक्ट पता चले हैं और स्ट्रिप के हिसाब से इसमें साइड इफ़ेक्ट नहीं है। ये हो गई इसकी यूज़ की बात, dose की बात और side effect की बात। और लास्ट में बात करेंगे हम इस टैबलेट की एमआरपी की। तो एक स्ट्रिप के अंदर 20 टैबलेट होती है जिसकी एमआरपी तैंतीस रुपये होती है। लेकिन आपको ये तैंतीस रुपये का नहीं लेना, आपको ज़्यादा से ज़्यादा बीस रुपये का इसको ख़रीदना है मेडिकल स्टोर से। इससे ज़्यादा का अगर आपको मिलता है तो आप इसको नहीं लें, इस पर एमआरपी थोड़ी ज़्यादा होती है। कुछ टैबलेट जो होती हैं फ्रेश वाली वो एमआरपी के हिसाब से मिलती हैं, लेकिन ये जो टैबलेट है Entroquinol नाम से अगर आप लेते हैं तो ये आप बीस रुपये से ज़्यादा नहीं खरीदें। और हमने यूज़ की बात कर ली, dose की बात कर ली, साइड इफ़ेक्ट की बात कर ली और एमआरपी भी देख ली। आप चाहें तो इसको दस्त वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। और ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you so much for watching this video.